हेलो एव्रिवन आपको स्वागत है एसी साटर में तो फाइनली जो है नेशनल स्कोलरशीप पोर्टल 222 का स्टार्ट हो गया है सभी राज्यों के लिए तो मैं आपको इस वीडियो में कैसे अप्लाई करना है ठीक है वो बता हुआ उससे पहले आपको यह बता हुआ कि डॉक को अपलोड करेंगे ठीक है तो फटा फट से स्टार्ट कर लेते हैं यह ओफिशल वेबसाइट है इसका लिंग में आपको दे दूँगा डिस्टिन में आप जैसे पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा उसके पाद आपको नीचे आना है ठीक है तो यह जो है स्कोलर्शिफ दी जाएगे सेंटल से यूजसी स्टेट स्कीम तो अलगले स्कीम दी गई है तो अभी जो फलाल के लिए स्कीम निकली है वो निकली है सेंटल स्कीम मतलब सभी राज्यों के लिए ठीक है प्रीमेट्रिक और पोस्मेट्रिक वो होती है जिसमें क्ला करा है जब कोई कोर्स कर रहे हैं तो उनके लिए और दोनों के लिए जो है गार्डनेंस पी अलग अलग दी गई है ठीक है और इसकी जो फॉर्म है उनलाइन सब्सक्राइब मेर्श पॉर्म था सूर। ऐरे काई ठीकन Since सब्सक्राइब उनलाइन आ सबसक मासे बिशूंते हैं और प्रेदर ना इसमार अग्यार। तो जो इसकी LGBT है एक लाख जो है आपके parents की annual income होनी चुछे उससे ज्यादा नहीं होनी चुछे ऐसी जो है आप postmatic में है के अंदर आते हैं तो उसकी जो है दो लाख तक की आपके parents के annual income हो सकते हैं उसे ज्यादा नहीं हो सकती ठीक है और जो 50% marks previous class में आपकी होने चाहिए ठीक है तो अब जो है आपको apply कैसे करना है मैं आपको बताऊंगा ठीक है इसका link में आपको दे दिया आप जैसे प्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा आप इस पर क्लिक करेंगे तो फर्स्ट ताम कर रहे हैं तो new station पर क्लिक करेंगे ठीक है उसके बाद जो है आपके सामने ऐसा आएगा आपको इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद तो यह session जो है खुल जाएगा 223 का तो अभी जो फिलाल के लिए form start हुए है mandatory के लिए जो सिक्ष होते हैं जैन होते हैं मुस्लिम होते हैं ठीक है उनके लिए जो मेंनिटरी के टिगीरी में आते हैं ठीक ऐसी ओबिसी के भी जो है निकलेंगे जनरल के भी निकलेंगे तो उसका भी मैं इंफॉर्म कर दूं आपको तो मैं आपको बताता हूं जो अगर क्या लगेंगे एडुकेशन टोकुमेंट अफसे अफ स्टूडेंट्स मतलब आपकी आपकी जो मांगशिट है वो लगेगी प्रिविएस क्लास के अर आप क्लास 10 में कर रहे हैं तो अपनी 9 के जो है लगेगी मांगशिट और स्टूडेंस का बैंक अकॉंट नंबर और आएफसी कोर्ट के साथ होना चाहिए अगर आप प्रिमेटिक के लिए अप्लाइए करने मतलब की फर्स्ट क्लास से 10 क्लास के बीच में आते हैं तो आपके अगर बैंक अकॉंट नहीं है तो कोई बात नहीं अप आप जो है अपने पेरेंस का जो है लगा सकते हैं ठीक ह ठीक है तो आप टेंचन लेने के बात नहीं है अगर आपका अकॉंट नहीं है तो आपने पेरेंस का भी लगा सकते हैं और पोस्टमेटिक वाले जो हैं उनको तो अपना लगाना ही पड़ेगा और अधार नंबर जो है आपका स्टूडन का होना चाहिए इस अधार इस अधार निकल वाले ना जातो हमाई साथ को बॉनाफाइट सेर्टिफिक निकल वाकर साइन वन करवाकर हैं हाँ भी यह स्टूडन्स मेरे इंस्टिटू में पट रहा है तो मैं इसको जो है अलाव कर रहा हूं तो वह पॉनाफाइट होता है ठीक है तो अगर आपके वस अध अधार अधारगाट नहीं आता तो उसके अधारगाट आती है तो वह आपको सम्मिट करनी होगी स्कैन कोप्यों बैंक पास्पुक की जो फस्ट पेज होता है ठीक है और इंसिट्यूट स्कूल इस डिफेंट फ्रॉं डोमसाज स्टेट मतलब की आप जहां रह रहे हैं और आप कहीं और पढ़ रहे हैं तो उसके लिए भी आपको बोन अफेट स्टुडेंट लगाना पड़ेगा वेरिफाइब करवाना पड़े है स्कूल से यह बच्छे यहां पर बढ़ रहा है तो अलाव कर रहे हैं तो उसके लिए भी आपको प्लोट करना हुआ अब जो है डे अकिंशने पर रहे तो वसका बिचवर resposta लगेगा लाव मों में अब ऑना मत करना है अब होटारा उसके बात जो है your scholarship category अब कुन सी डिदी में मेरे प्रिमेटरी के पोस्टमेटरिक तो आप देख लिए प्रिमेटरिक वाले जो है फिर्स किलास से लेकर 10 किलास तक है और जो पोस्टमेटरिक यहां हो किलास 11 12 या कोई एधार काड में आपको सही करना पड़ेगा जो भी आपको तो आपको सही करना पड़ेगा जो भी आपके वोग्ड जो पिल करेंगे आपको सब्सक्राइब यह नहीं कि आप अधार कार्ट में कुछ और है तो आपको सही गनाना पड़ाइगा जो भी आपके अधार कार्ट में अगर नाम चेंज है गलत है तो उसको करेंगे पड़ापट से ठीक है और मॉवाइल नंबर होना चाहिए एक्तिम वेरिफाई जो इंकम याउट को आती हो ह चाहिए बैंक अकाउंट डिटेल आप अपने पास रखिए जिसेगी जो है जब अपलोड करनी हो तो वह उसी टाइम आप कर लें ठीक है अडेंटिफिकेशन डिटेल अधार नंबर ठीक है ट्वैल डिजिल अधार नंबर होता है प्रिंटिड वह मांगा जाएगा आपको करना होगा झाल रिकोर्ड के लिए तो इनकित तो मैंड को बदाती कैके लगेगा तो उसके बाद भी वेरिफाइं करके चैक करके ठीक है उसके बाद जो है आपको तीनों फें जैसे person के जो है आप कि न सामने में जैसे स्टेट ठीक है आपको state select करनी है ठीक है जहां के भी आप निवासी है इसे पंजाब के है जाहं के भी आपको select करनी है डेली के तो Simple आपको करना है Scholarship Kategory यह pre-matric और post-matric में वह है जो फर्स किलास के तेन किलास के पीज में आते हैं कhi आप बाएंट को दीए करना है अगर आपको डालना है अगर आप के सेंटिट इटीघ है अगरो स्कूलर्स आप करनी है scholarship scheme जा incentive scheme ठीक है तो scholarship scheme पे हम click करेंगे date of birth आपको डालनी है gender select करना है male female जो भी है ठीक है mobile नमर आपको डालना है email ID डालनी है और उसके बाद bank IFC code नमर डालना है अगर आप pre-matic के अंदर आते हैं अगर आपके बाद bank deal नहीं है आपका account नहीं है तो आपने payments के भी डाल सकते हैं ठीक है पहले IFC code डालना है यहां पर उसके पर दुबार आपको same डालना है ठीक है confirm करने के लिए bank account नमर डालना है फिर आपको दुबार से bank account नमर डालना है फिर जो है identification detail के बारे में आपको detail डालनी है मतलब की आप अधार कार्ट आप यहां पर select करेंगे तीन option आएंगे अधार enrollment ID और bank account अब तीनों में अंतर क्या है यह जान लीजिए अगर आपके बस अधार कार्ट है तो आप simple अधार कार्ट पर click करेंगे ठीक है और यहां पर आप अधार नमर डालना है अगर आपके बस अधार कार्ट नहीं है आपने online apply करा हुआ है तो आपके बस enrollment ID होईगी तो आपको select करनी है उसके बाद आपको bank pass पूक की जो फोटो को पी है मतलब की first page की वो आपको upload करने होगी जहाँ आप PDF में करें जो JPG formula में करें ठीक है ठीक है फोटो भी आपकी होने चीए जो front page होता है उसके बाद जो है यहाँ पर आप enrollment ID डालेंगे date डालेंगे date time और फिर जो आपको मिली होईगी वो फोटो कोपी enrollment ID की वो आपको choose करने होगी upload करने होगी ठीक है फिर जो है इस पर चेक मारना पड़ेगा फिर रेइस्टर पर क्लिक करना हुआ अगर आपके पास जो है यह भी नहीं है फिर आप bank account डालेंगे तो वो आपको फिर्स जो पेज है वो आपको upload करने ही करना है साथ में जो है यहाँ पे लिखा अगर आपके अधार काड़ भी बनवाए नहीं है अपलाए भी नहीं करा तो यहाँ से आप जो है आप अन्रोल एंड समिंट अधार इस पर क्लिक करेंगे ठीक है फिर आप चेक दा आप लिंक मैंने चेक करा है मेरा सबस कोई सेंटर है या नहीं आप चेक करेंगे तो उसके बाद फिल करने के बाद फिर आप चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे अगर आपके बस अधार काड़ है तो टेंशन फ्री अधार स्लेट करिए यहाँ पर अधार नमर डालिए और यह कैप्चर यहाँ पर डालिए ठीक है और फिर तीनों पर जो है चेक मार के जो है रिजिस्टर पर क्लिक कर देजिए ठीक है अब जो है उसके बाद आपके पास स्टूडेंट एप्लिकेशन आईडिया आईगी वह आप फडवर से नोट कर लिजिए जा स्कीन शोड ले लिजिए ठीक है बाकी फ्यूचर में आपके काम आईगी तो उसके बाद आपके कंट्यून पर क्लिक करना है आपके फोन पर अप्लिकेशन आईडिया और पास्वर्ड आया होगा और यह कैप्च आपको यहां पर फिल करना है उसके बाद जो है आपको लोग इन पर क्लिक करना है ठीक है उसके बाद आपके फोन क्रिएट करना है तो आप जो है जैसे आपका नाम रावल है तो रावल एड़ तर रिवन तो थरी लिख सकते हैं सिंपल सा भी कर सकते हैं बस आपको याद होना चाहिए ठीक है पासफ़र आप एक बार यहां डालेंगे दुबारा स्विम यहां पर डालेंगे पर समिट पर क्ल सिर्थ करना है इस पर ठीक है आप यह जो हमने पहले डिटेल कर रे थी वह आ जाएंगे ठीक है तो आप आपको कुछ जो है डिटेल फील करनी है जो रह गई है जैसे घ्रम धरम कौन सा है न है हिंदू है मुस्लिम हैं क्रिक्षिन है सिंह किसाई ठीक है जो हूं से पर कैटि अब जालना है जो आपके डॉक्कमेट में है प्लाकन ट्रीड zwei अपने सब्सक्राइब हिंप अधिक्स प्रीमेतिक जाएब श्रीक में जैदीजिए जबस सत्पाना है Chase ४ अबसे इस पर आपको आपको अधार नमडर आ जाए जाएगे और लिए आपको अधार नमडर जाएगा उसके बाद इमेल एट्रेस आ जाएगी उसके बाद डे सकोलर या होस्टल है तो आप अपनी इसाब से विकलब चुनेंगे डे स्कोलर जा होस्टल मतलब अगर आप होस्टल में जाएकर स्टड़ी कर रहे हैं तो आप इससे स्लेट करेंगे अगर आप घर पे जा स्कूल में जाएकर इंसिचूट में कर रहे हैं तो इस पर क्लेक स्लेट करेंगे ठीक है तो यहां पर बोला है select your institute तो अभी जो है मतलब आप कहां से study कर रहे हैं कहां पर पढ़ रहे हैं तो यहां से तो आप पैसे अपनी state select करके ठीक है और जोन select करके east west north east ठीक है और यहां से अब get list निकाल सकते हैं by chance नहीं आता तो आप नीचे से भी देख सकते हैं और फिर भी नहीं आ रहा तो आप सबसे बड़ी काम करें यहां पर search कर लेजिए जहां पर पढ़ रहे हैं जैसे अगर आप स्कूल में हैं तो अपने स्कूल का नाम लिखेंगे ठीक हैं तो आपके सामने जो हैं नीचे option आजएगी गौर्ण स्कूल सोथ देवाल भी धाल लेकि चरीपूर तो आप जैसे इसमें पढ़ रहे हैं तो उससे आपको select करना है और फिर select करना है हां इसमें करना है ठीक है और फिर जैसे आपको admission अनौल में नमर जब स्टेशन नमर मिला होगा जहां से अब अभी पढ़ रहे हैं ठीक है तो admission को आपका यह डालना है दोजर जैसे कि आपने अभी admission करवाया है तो दोजर बाइस ठीक है उसके बाद जो है आपको यहाँ पर रोल नमर डालना है ठीक है और section डालना ए बी सी डी जो भी है और अब जो है अब आपको डालना है present class अब अभी कौन सी class में तो यह आपके सामने classes आ जाएंगी मैंने प्रिमेटिक स्रेट कर रहा था इसलिए 10 तक आ रहा है अगर आप प्रोस्मेटिक स्रेट कर र ठीक है तो जैसे कि मैं class 10 में हूँ तो मैंने class class 10 जो है select कर लिया है ठीक है present class start date मेरी जो है class कब से start होई है वो मैं date डाल दो हूँ जैसे कि कि एक मिंट ठीक है यह डाल दी उसके बाद जो है mode of study मेरा mode कैसा है full time है part time है जो भी है आप full time ही select कर लेना ठीक है अपने recording और last examination pass मतलब कि last जो है आपको select करने पड़ी class जैसे कि अग मैं class 10 में हूँ तो मैंने last nine pass करी थी ठीक है तो previous year आपको डालना है ठीक है उसके बाद आपकी percentage कितनी आई थी nine class में वह आपके आपके फिल कर देनी है 88% ठीक है उसके बाद जो है competitive exam qualified ठीक है अगर आप इन में से किसी ने भी exam दिया है तो select कर लेना तो आप blank भी छोड़ सकते हैं ठीक है तो अपने recording अगर आपने कोई अगर आप अनाथ है तो yes पर क्लिक करेंगे ठीक है ने तो no पर रहने देंगे इस और अगर आप अनाथ है तो yes पर क्लिक करेंगे ठीक है ने तो no पर रहने देंगे इस disabled कोई problem है तो yes पर क्लिक करेंगे ताइप select करेंगे कोई disability है कितनी percent है वो आप डालेंगे ठीक है अगर है तो ने तो छोड़ देंगे उसके बाद जो है तो मैट पर अगर आप डिवोजज़ एड़ है तो डिवोज़ पर और अगर आप वीड़ो है तो वीड़ो पर ठीक है तो अनमैड है अनमैड पर क्लिक करेंगे parents profession, आपके parents का प्रोफेशन है, आप यहाँ से select कर सकते हैं, अगर इनमे से कोई नहीं है, तो simple other पी क्लिक कर देना, यहां पर IFC code आ जाएगा bank account नम्मर आ जाएगा फिर आपको save and content पर click करना है उसके बाद आपको contact detail डालनी है state आपके आ जाएगी home district का है east where जो भी है ठीक है उसके बाद जो है rural मतलब gramming होता है गाउं टैप का शहर यह अर्बन है अगर आप शहर में रह रहे हैं तो आपको select करेंगे ठीक है उसके बाद जो है यहां पर आपको house number डालना है ठीक है और pin code डालना है जो है आपके सामने जो भी अपने select करेंगी category पोस्मेटिक प्रीमेटिक वह आ जाएगी ठीक है उपको select करनी है उसके बाद जो है आपको जो documents मांगे आपको upload करने पड़ेंगी जैसे bonofite का मांगरा मैंने starting में बताया था कि bonofite का है कि जैसे कि आप जहां पर पढ़ रहे है तो वहां से आपको एक bonofite मतलब एक पीडियाप होगा मैं आपको दिखा भी दे हुआ वह आपको जाकर वहां जाकर verify कराना पड़ेगा मतलब यह होता है कि हाँ यह बच्चा मेरे school में जा इंस्टिटूट में पढ़ रहा है मैं इसको allow करना तो वह आपको save in करा के जो system हुआ कि आपको upload करना है upload होने के बाद जो है जो जो भी documents वांगे आपको फिर करना है डालने upload करने save and drop पर क्लिक करेंगे फिर final submit हो जाएगा फिर आप जो हहां से print application भी कर सकते हैं अपनी chain password करना जाते वह भी कर सकते हैं और withdraw application मतलब कि आई बाइचंस आपकी कुछ mistake हो जात दिया है तो आप withdraw कर सकते है withdraw पे click करेंगे तो आपको simple जो है यहां पे check मारना है और फिर जो है withdraw कर सकते हैं उसका कुछ जीजन भी आपको लिखना होगा कि मैं withdraw कर रहा हूं क्योंकि मेरी spelling mystery हो गया कुछ भी गलती होगे तो यहां आप लिख सकते हैं ठीकर उसके बाद आप simple withdraw पे click करेंगे तो आपकी पूरा जो है application withdraw withdraw हो जाए है मतलब कि जो भी आपने session कर रहा है भी जो भी detail फील करें हो सारी delete हो जाएगी फिर आप fresh से एक दुबारा से जो है कर सकते हैं तो यह था अभी भी कोई doubt हो था comment करके पूश सकते हैं thank you for watching and have a nice channel को जुरू सब्सक्राइ करें